आज पंजाब के मुख्य मंत्री भगवन्तमान साब ने एक शानदार ऐलान किया है जैसे दिल्ली में फ्री बिजली मिलती है ऐसे ही एक जुलाई से पंजाब में भी पंजाब के लोगों को तीन सो इनिट फ्री बिजली मिलने चालू होगी जब हमने गारंटी दी थी चुनाव के दौरान की हम बिचली फ्री करेंगे सारी पार्टियां कहती थी अरे खजाना खाली है खजाना खाली है यह हो नहीं सकता केजरी वाल जूट बोल रहा है बगवन तुमान जूट बोल रहा है देखो हमने करके दिखा दिया हम जो कहते हैं वो करते हैं तो हमने एक ही महीना हुआ है आम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार ने अपना पहला वादा पूरा कर दिया और मैं आपको यकीन दिला रहा हूं कि हम एक एक करके अपने सारे वादे पूरे करेंगे ये पार्टियां पूरी तरह से पंजाब को लूट के जा चुकी हैं, खजाना बिलकुल खाली था लेकिन मैंने कहा था कि नियत की जरूरत है, अच्छी नियत की जरूरत है, इमानदारे की जरूरत है मैं बार बार कहता था कि हम आदमी पाटी इमानदार है, कर्टर इमानदार है, इमान साथ इमानदार है, कर्टर इमानदार है, हम इमानदार सरकार देंगे और देखो एक ही महिने के अंदर हमने पाई पाई करके पैसा बचा के आपके लिए पहला इतना अच्छा एलान कर दिया हम पैसे नहीं खाते हैं हम रिष्टा चार नहीं करते हैं लोगों को यकीर नहीं हो रहा कि राजनीती के अंदर ऐसा भी हो सकता है कि चुनाव में जो वादे किये जाएं वो वादे पूरे होते हैं आज तक 75 साल में राजनीती है चुनाव के पहले जितने वादे किये गए कोई वादा किसी पार्टी में पूरा नहीं किया कभी कोई व हम पड़े लिखे लोग हैं हम जो कहते हैं वो करते हैं हमारे पर भरोसा रखना ये विपक्षी ये विरोधी हमारा खूब विरोध करेंगे लेकिन हमें इसकी कोई परवाली है क्योंकि हम देश के लिए काम कर रहे हैं